तो भैया एगो इम्पोर्टेंट चीज़ हम आपको बताना चाह रहे हैं, इसको बहुत ध्यान से आप लोग सुन लीजिए क्योंकि बहुत ज़रूरी है। खासकर वो लोग जो कि स्टेट का stet 2019 का certificate लेके बैठे हुए हैं। देखिए BPSC teacher का एग्ज़ाम हो गया है, अब document verification हो रहा है और document verification result से पहले हो रहा है। इसका मेन मकसद यही है कि जितने भी फर्जी स्टूडेंट हैं जो कि गलत तरीके से फॉर्म भरे हैं उनको हटाया जा सके। और दूसरा चीज़, स्टेट में भी जो है ना, stet 2019 का certificate में भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि certificate अपना गलत लेके बैठे हुए हैं। क्योंकि देखिए stet 2019 जब एग्ज़ाम हुआ था उस समय कोई, जहाँ तक मेरा नॉलेज है, कोई भी अपीयरिंग को मौका नहीं मिला था। उसके बावजूद भी कुछ लड़के थे, जैसे कि मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर बीसीए के लड़के, ठीक है, मान लीजिए कि आपने बीसीए किया हुआ है और आपने stet 2019 का एग्ज़ाम दे दिया, आप पास हो गए और आपको certificate भी मिल गया, ठीक है। अब 2019 से 2023 के बीच में अगर आपने एमसीए कंप्लीट कर लिया तो फिर आप सोच रहे होगे कि भैया मेरा एमसीए हो ही गया है, अब हम एलिजिबल हो गए हैं, certificate मेरे हाथ में आ ही गया। तो नहीं, ये गलत चीज़ है, क्योंकि यह आपका जो stet certificate है बिल्कुल जाली माना जाएगा। क्यों माना जाएगा? क्योंकि जब ये 2019 में एग्ज़ाम हुआ था उस समय आपने एमसीए नहीं किया था, आपने केवल एग्ज़ाम दे दिया बीसीए के चलते, लेकिन बीसीए तो आपके एलिजिबिलिटी में था ही नहीं, आपको कम से कम एमसीए लेवल तक करना था, है ना, लेकिन आपने नहीं किया। मैं एग्जांपल दे रहा हूँ। तो आपका ये आपको जो लग रहा है कि स्टेट का certificate आपके हाथ में है, वो आपका बिल्कुल लीगल है, वो बिल्कुल लीगल नहीं है, वो इलीगल है। और उसके उस certificate के आधार पर अगर आप जॉब प्राप्त कर लेते हो, समझें, तो वो बाद में कभी भी जांच हो गया तो फिर उसके चलते आपको जो है ना जेल भी जाना पड़ सकता है, आप पर 420 का केस हो सकता है। आपको आने वाले समय में जितना भी है एग्ज़ाम से वंचित रखा जा सकता है, यहाँ तक कि स्टेट एग्ज़ाम भी आप नहीं दे पाओगे, इस तरह का नियम कानून हो सकता है, समझे। तो वो चीज़ नहीं है। अभी 2023 का स्टेट है, समझे, उसका एग्ज़ाम आप दे सकते हो अगर आप एलिजिबल हो तो। यहाँ पर भी जहाँ तक हमारा नॉलेज है, यहाँ 2023 में जो स्टेट हो रहा है इसमें भी अपीयरिंग कोई मौका नहीं मिला हुआ है, ठीक है। जो लोग भी चाहें, जो लोग भी अपना क्वालिफिकेशन, मैं कंप्यूटर की बात कर रहा हूँ खासकर, ठीक है ना, मैं सारे सब्जेक्ट की बात नहीं कर रहा हूँ अभी फ़िलहाल, लेकिन यह चीज़ जो मैं बोल रहा हूँ वो सारे certificate पर अप्लाई होता है एक तरह से देखा जाए तो। जब भी कोई एग्ज़ाम होता है समझे? जब भी कोई एग्ज़ाम होता है तो उस समय देखा जाता है कि आप एलिजिबल हो या नहीं। अगर बोला गया है आपको कि एमसीए आपको कम से कम चाहिए स्टेट एग्ज़ाम के लिए, तो आप बीसीए पर कैसे दे सकते हो? और चार साल में अगर आपने एमसीए भी कर लिया तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो आपका certificate वैलिड हो जाए। तो यहाँ पर जो बीपीएससी में डॉक्यूमेंट verification हो रहा है, यहाँ पर ज़बरदस्त आपको तरीके से इसको verification वेरीफाई करी जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपको जहाँ पर एक ही बार होगा, जहाँ पर आप जाओगे वहाँ पर ज़रूरी नहीं कि वहाँ तो आपसे डॉक्यूमेंट ले ही लेगा, लेकिन बीपीएससी के अंदर में उसका डबल जांच हो सकता है, ट्रिपल जांच होगा, कहीं भी आप धराओगे दिक्कत हो जाएगा। इसलिए ये कोई डराने वाला वीडियो नहीं है, समझाने वाला वीडियो है। इसलिए क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ कि किसी का भी करियर ख़राब हो। लोग जो है अक्सर गलत तरह का डॉक्यूमेंट डाल के एग्ज़ाम दे लेते हैं, क्योंकि पैसा लगाते हैं, आठ सौ नौ सौ रुपया लगाते हैं, तो उस समय तो बीपीएससी हो चाहे बिहार बोर्ड हो उतना गहन जांच नहीं करता है डॉक्यूमेंट का कि भाई किसने क्या लगाया, एग्ज़ाम आप दे देते हो, एडमिट कार्ड जारी हो जाता है। लेकिन एडमिट कार्ड जारी होने का मतलब ये नहीं है कि आप बिल्कुल सही व्यक्ति हो। बार बार आप एडमिट कार्ड में भी देखोगे इस चीज़ लिखा रहता है कि आपको एग्ज़ाम देने का जो है स्वीकृति मिल गया है, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको, आप पूरी तरह से एलिजिबल हो। आपको जब तक कि आपका पूरा document verification नहीं हो जाता है तब तक आपको नहीं जो है ना हरा सिग्नल मिल सकता है, ग्रीन सिग्नल मिल सकता है। तो कोई भी बच्चे स्टूडेंट यह कभी मत सोचिए कि भाई हम गलत चीज़ के आधार पर जॉब प्राप्त कर लेंगे, और प्राप्त कर भी ले, भगवान आप पर कृपा दिखा दी, आप कर भी लोगे जॉब प्राप्त, तो ये मत सोचो कि ज़िंदगी भर वो चल जाए। कभी भी ज़िंदगी में कोई आप कोई लड़का हुआ या स्टूडेंट हुआ, कोई केस कर दिया, जांच बैठ गया, तो certificate वही रहेगा और आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में भी वही रहेगा, सब कुछ मिलान किया जाएगा, डेट वेट सब मिलान किया जाएगा। उस समय आप जितना भी पैसा कमाए रहोगे सब सरकार ले लेगी, ठीक है, सरकार ले लेगी, चार सौ बीस का केस कर देगी। और उसके बाद आपको जो है ना यहाँ पर एग्जाम देने से भी वंचित होगा, ना स्टेट के एग्जाम दे पाओगे ना टीचर के एग्जाम दे पाओगे। तो ये चीज़, ये डराने वाला वीडियो नहीं है, इसे डरिए मत, समझिए इस चीज़ को। अगर आप एलिजिबल नहीं हैं तो document verification के समय आपको पहुंचना वहाँ पर नहीं चाहिए, क्योंकि उसको आपको इग्नोर कर देना चाहिए, इसलिए क्योंकि आप एलिजिबल नहीं हो। अगर किसी भी प्रकार का मन में डाउट है, आपके मन में डाउट है कि भाई एक चीज़ और है, बहुत सारे लोगों को डाउट भी रहता है कि भाई हमारे पास ऐसे डॉक्यूमेंट हैं, हमने ये कर दिया है, ये हम करें कि नहीं, तो उसका सबसे अच्छा उपाय ये है कि आप जो है किसी सीनियर से बात करें, या फिर आप बीपीएससी में जाके बात करें इसके बारे में, या फिर आप बिहार बोर्ड में हैं, का स्टेट का certificate है उससे रिलेटेड इशू है, तो आप बिहार बोर्ड में जाके इसके बारे में बात करें, तभी आपको सही जानकारी इसके बारे में मिलेगा, समझें। अपने अगर आपको किसी भी प्रकार का डाउट है मन में, तो वो डाउट लेकर आप जो है ना डायरेक्ट मत पहुंच जाइए document verification verification के लिए, नहीं तो फिर क्या होगा, उसका गलत प्रभाव आपके कैरियर पर पड़ सकता है, समझे। तो ये चीज़ मैं इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ।
जब भी कोई भी एग्ज़ाम देते हैं आप किसी भी प्रकार का, तो आपको देखा जाता है कि उस समय आप एलिजिबल हैं कि नहीं। ऐसा नहीं है कि certificate मिल गया आपको और बाद में हम किए, कोई ब्रिज कोर्स तो हो नहीं रहा है। एडवर्टाइजमेंट में ब्रिज कोर्स के बारे में थोड़ी लिखा है कि आप पहले पास कर लीजिए और फिर आप आराम से अपना क्वालिफिकेशन बनाते रहिए और फिर जो है ना एमसीए या फिर दूसरा कोई सब्जेक्ट का पढ़ाई करते रहिए। ऐसा नहीं होता है। जब जो एग्ज़ाम दिया जाता है उसी समय उसका एलिजिबिलिटी आपके और ये आपके दिमाग पर, मन पर डिपेंड करता है। कोई बाहर BPSC से आकर बताएगा नहीं आपको कि भैया तुम एलिजिबल हो कि नहीं हो, समझें। तो अपना जो है कैरियर का आप खुद चिंता कीजिए और कभी भी गलत के आधार पर आप document verification करने के लिए ना पहुँचें, नहीं तो उसके चलते आपको ही समस्या हो सकता है। बस यही हमको बोलना था, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद। बहुत सारे लोगों का डाउट था, क्वेश्चन था, इसलिए मैं बोला। बहुत सारे लोग जानबूझ के ऐसा नहीं करते हैं, बहुत सारे लोगों को डाउट है, कन्फ्यूजन है, तो उनका कन्फ्यूजन दूर करना बहुत ज़रूरी था, समझे। तो ये चीज़ आप ज़रूर अपने मन में रखिएगा बात। धन्यवाद, जय हिंद।